हालो गाईज वेलकम तो बिकेश रुटरियल्स और आज हम लोग करने वाले हैं क्लास 11 इंग्लिश का चैप्टर नॉमबर टू स्नैप्शोट्स बुक से और इस चैप्टर का नाम है दा एड्रेस और इसके राइटर है मर्गा मिन को तो आएए शुरू करते हैं इस वीडियो क इस स्टोरी इस प्योगनेंट अकाउंट ऑफ डॉर्टर वो गोज इन सर्च ऑफ और मदर्स बिलोंगिंस आफ्टर दा वर इन हॉलेंड तो यह स्टोरी जो है वह काफी सैट फूल प्योगनेंट मतलब बता है सैट मार्मिक एक दुख भड़ा एकाउंट है एक डॉर्टर क और वह डॉर्टर मरГम इन को इस रहिए को डॉलिए कलो 호 जाती है अपने माकी जो समाना है इसको खोजने के लिए पकल लेने के लिए जाती है, हुआ क्या था कि Second World War के दौरान, Hitler जो था, वो काफी अत्यचार कर रहा था जीवज लोग के उपर पर और ये narrator और उनकी मा क्या थे? जीवज थे, तो उसलिए उनको Holland Shore के भागना ख़र रहा था उस समय और भागते समय वो लोग अपना समान कहीं छोड़ दिये थे, तो आज वो narrator जो है, मरगम इनको वो क्या कर रही है, अपनी मा का जो समान है वो उसको लेने के लिए जा रही है तो कैसे लेने जाती है, उसी का sadful story है ये, when she finds them और जब उनको ये समान मिलता है the objects evokes memories of her earlier life तो ये objects जो है वो इनके अंदर पहले का जो जीवन का जो यादे है, वो ताजा कर देती है evokes मतलब होता है arouse यादे ताजा कर देती है उनके मन में however she decides to leave them all behind and resolves to move on, लेकिन वो क्या करती है ये decide करती है कि इन सब समान को छोड़ देना है and decides to, resolves to move on and resolves का मतलब होता है decide and decide करती है कि ये सब समान को छोड़ करें हम जिन्दगी में क्या करेंगे, आगे बढ़ेंगे ये था ये brief intro तो आईए story को शुरू कर देंगे detail में, कैसे क्या होता है do you still know me, I asked the narrator जो है margamin को, वो जाती है और किसी के घर पे जाती है और बोलती कि क्या आप मुझे अभी भी पैचानती है the woman looked at me searchingly तो वो जो दूसरी तरफ जो औरत थी वो मुझे देखती है और काफी searchingly, कुछ ढूनते वे ऐसे रूप में देखती है वो मुझे she had opened the door a ching ching का मतलब काफी थोड़ा सा ही वो दरवाजे को खोली थी I came closer and stood on the step तो मैं narrator जो है वो थोड़ा उनके पास गई और जाके सिरियोर पर खड़ी हो गई No, I don't know you तो वो जो woman है वो बोलती है कि नई मैं तुम्हे नहीं जानती I am Mrs.S's daughter मैं Mrs.S की बेटी हूँ narrator बोलती है तो यह आप याद रखिएगा narrator की मा का नाम क्या है Mrs.S और यहाँ पर जो वो woman है उस woman का भी नाम हमें पता चलेगा आगे इस्टोरी में तो आपको पहले ही बता देते हैं उस woman का नाम है Mrs.Dorling आगे इस्टोरी में भी आएगा तो जो लिए महीं देखते हैं she held her hand on the door as though she wanted to prevent it from prevented opening any further तो वो जो औरत थी Mrs.Dorling वो क्या कि वो दर्वाजे पर इस तरीके से हाथ रखी हुई थी ऐसा लग रहा था कि वो prevent कर रही है और उसको खुले नहीं देना चाती थी मतलब वो चाती नहीं थी कि दर्वाजा और खुले और कोई अंदर आ जाई या फिर कोई अंदर देख ले her face gave absolutely no sign of recognition और उस woman के चहरे से लग रहा था कि वो एकदमी मुझे नहीं पहचानी है she kept staring at me in silence और वो मुझे देखी जा रही थी चुपचाप से देखी जा रही थी और woman का नाम क्या है Mrs. Darling और narrator के मा का नाम क्या है Mrs. S perhaps I was mistaken तो narrator सोचती है कि हो सकता है मुझे से गलती हो गई है I thought perhaps it isn't her मुझे लगा कि वो वो नहीं है जो मैं सोचके आई हूँ मतलब वो Mrs. Darling नहीं है उनको लगा I had seen her only once fleetingly तो लेखक बोलती है कि मैंने उन्हें सी वेकी बार देखा था वो भी fleetingly fleetingly मतलब for a very short time काफी कम समय के लिए देखा था तो हो सकता है मैं चेहरा भूल गई हूँ and that was years ago और वो फी कई सालों पहले देखा था It was most probable that I had run the wrong bell तो यह काफी चता चांस था कि मैंने गलत घर का घंटी बजा दिया है The woman let go of the door तो वो woman जो है Mrs. Darling जो है वो क्या करती है दरवाजे को छोड़ देती है हातों से and step to the side और आके side में खरी हो जाएती है जिसमें आगे खुला हुआ होता है मतलब आगे में buttons होता है और knitted मतलब हाथ से बुना गया था वो तो नैटर देखती है कि उनकी जो मा है Mrs. S उन्होंने वो sweater बनाया था और वो ही sweater वो Mrs. Darling अभी पहनी होई थी तो नैटर का नैजर उस पर पढ़ता है the wooden buttons were rather pale from washing और उस cardigan का जो buttons अब है वो wooden का था वो धोते धोते pale हो गया था yellowish हो गया था she saw that I was looking at the cardigan तो वो Mrs. Darling देखती है कि वो narrator जो है वो उनका sweater कोई देख रही है तो वो क्या करती है and half heat herself again behind the door वो फिट से जाएके दरवाजे के पीछे चीप जाती है आधी चीप जाती है but I knew now that I was right लेकिन अब लेखक समझ जाती है कि लेखी का समझ जाती है कि कि मैं सही घर पे आई हूँ मेरा idea सही है well you know my mother I asked तो नैटर अब बोलती है कि अच्छा तो आप मेरी मा को जानती है इसका मतलब have you come back said the woman तो woman भी आप बोलती है कि अच्छा woman भी पहचान गई बोलती है कि तुम आ गई I thought that no one had come back मुझे तो लगा कोई नहीं आया only me तो नैटर बोलती है कि नई सिफ मैं ही आई हूँ आपको पता हो रहा है कि यह लोग क्याद किया थे पहले second world war जब हुआ था तो यह लोग Holland छोड़के भाग गए थे और अभी वापस आई हुए है शिफ नैटर आई हुए है उनकी मा का समान लेने के लिए तो वही है फिस डॉर्लिंग बोलती है कि तुम आगे तो बलती है सब कोई आगए क्या तो नैटर बलती है कि नैई सिफ मैं आई हूँ अ डोर ओपें एंड क्लोज इंदा पैसेज बिहाइंडर तो लेखी का देखते है कि पीछे एक पैसेज एक गलियारी में एक दरवाजा खुलता है और फिर बंद होता है और मस्टी इसमेल इमर्ज और वहाँ से एक मस्टी इसमेल आता है मस्टी इसमेल मतलब बहुत ही बुरा बदबू आता है मस्टी इसमेल कब आता है जब कोई आपका मानली ये रूम है और उसमें बहुत दिन से fresh air अगर अंदर नहीं जाए और वो रूम थोड़ा damp हो भीगा भीगा हो तो वैसा जो smell आता है उसको बलते है मस्ठी smell I regret I cannot do anything for you तो Mrs. Darling बोलते है कि मुझे दुख है कि मैं तुमारे लिए कुछ नहीं कर पाई और कुछ नहीं कर पाऊंगी I have come here especially on the train तो narrator बोलते है कि मैं यहाँ पर खासकर से trains आई हुई हूँ I wanted to talk to you for a moment मैं आप से एक कुछ दिर के लिए बात करना चाहती हूँ It is not convenient for me now said the woman तो woman बोलते है कि ने यह मेरे लिए convenient नहीं है चुबिया जनक नहीं है अभी I can't see you another time अभी हम तुमसे नहीं मिल सकते हैं तुम कोई दूसरा समय में आओ She nodded and cautiously close the door as though no one inside the house should be disturbed तो वो इतना करके अपना सीर हिलाती है और धीरे से दरवाजे को बन कर देती है ऐसा लग रहा था कि दरवाजे को धीरे से क्यों बन करती है और दरवाजा उन्होंने बन कर दिया Mrs. Darling ने The curtain in front of the bay window moved और bay window bay window कैसा होता है आप picture में देख भार होएंगे bay window खिरकी बाहर का तरफ लिखला होता है तो उस bay window bay window में एक क्या लगा था curtain पर्दा लगा हुआ था वो पर्दा हरका साहिला Someone stared at me और कोई पर्दा को side करके मुझे थुराद देखा लेखिका को कुछी ने देखा and would then have asked what I wanted और हो सकता है कि उस इंसान ने Mrs. Darling से पूछा होगा अंदर में कि मुझे क्या चाहिए था Oh nothing the woman would have said और ये woman ने क्या बोला होगा उसको कुछ नहीं चाहिए था इने It was nothing, कुछ नहीं था वो तो लेखिका ऐसा सोचती है कि अंदर में ऐसा हुआ होगा I looked at the nameplate again तो लेखिका राइटर फिर से उस nameplate को देखती है और darling it said तो अब आगिया वहाँ पे नाम darling तो उसमें लिखा हुआ था darling Mrs. Darling in black letters काले अक्षोरे में लिखा गया था on white enamel और white paint पे लिखा गया था darling black से on the jam jam क्या होता है माली जी दर्वाजा है तो दर्वाजा के चारो तरफ क्या होता है लकरी का लगा होता है ना frame तो उस frame को बोलते है jam तो उस jam पे थोड़ा उचे में क्या लगा हुआ था और उस jam में लिखा हुआ था number 46 as I walked slowly मतलब यह address आपको याद रखना है number 46 है और नाम लिखा हुआ है darling house number था 46 as I walked slowly back to the station I thought about my mother तो आप narrator क्या हो रही है अब वापस एड्रेस दिया था कई सालों पहले it had been in the first half of the world war और यह address उन्होंने कब दिया था world war जब चल रहा था second world war उसका second half, first half में world war कब से कब चला था second world war आपको पता होगा between 1939 and 1945 के बीच में second world war चला था तो उसका first half में उन्होंने यह address बताया था narrator को I was home for a few days तो मैं कुजिनों के लिए घर आई हुई थी तो लेखिका flashback बताती है कि क्या हुआ था उस्जिन तो लेखिका भी क्या करी है extension की तरफ जा रही है और जाते जाते यह सब बात को सोच रही है और सोच सोच से हम लोगों को बता रही है कि लेखिका कुजिन के लिए घर आई हुई थी and it struck me immediately that something or other about the rooms had changed और लेखिका जब घर में आके देखती है तो उनको लगता है कि कुछ ना कुछ तो change हुआ है I missed various things लेखिका को लगता है कि कुछ सावान missing है घर में से My mother was surprised I should have noticed so quickly और मेरी मम्मी जो थी अब बोलिए इसका ममी का नाम क्या था नरेटर का ममी का नाम Mrs. S तो Mrs. S जो थी वो काफी surprise हो गई कि कैसे इतना जल्दी नरेटर नोटीस कर ली कि कुछ सावान missing है Then she told me about Mrs. Darling तब उन्होंने मुझे बताया Mrs. Darling के बारे में जो house number कितना में रहती है number 46 यह सब आपको यादर करते जाना है I had never heard of her but apparently she was an old acquaintance of my mother मैंने उनके बारे में कभी नहीं सुना था लेकिन ऐसा लग रहा था कि वो मेरी मा की दूर की कोई जान पैचान की रिष्यदार है whom she hadn't seen for years जिन से मेरी माने कई सालों से नहीं मिला था she had suddenly turned up और वो अचनक से आ गई थी Mrs. Darling and renewed their contact और फिर से उनका contact वापस से चालो हो गया since then she had come regularly और तब से वो हमारे घर में लाकादार आ रही थी regularly आ रही थी every time she leaves here she takes something home with her said my mother तो मेरी ममी मुझे बताती है कि हर वार जब वो यहां से जाती है तो वो कुछ न कुछ अपने साथ अपने घर लेके जाती है she took all the table silver in one go वो तो एक बार में क्या कि जितने भी table मतलब डारेंग टेबल पर जितने भी silver के जो बरतन उतन थे वो सब एक बार में ले गई वो and then the antics plates that hung there और उसके बाद जो वो वाल पर यूनिक plate सब जो टंगा हुआ था वो भी ले गई फिर she had troubled lugging those large vases और एक बार तो क्या हुआ कि उन्हें काफी muskill हुआ lugging, lugging मतलब होता है carrying carry करने में, क्या carry करने में those large vases full dhani जो था वहाँ पर बढ़ा-बढ़ा उसको carry करने में उनको काफी दिकत हुआ Mrs. Darling को and I am worried she got a creak in her bag और मुझे tension हुआ कि उनके जो कमर में क्या आगई, creak, creak मतलब accuracy आगई उनके कमर में from the cockery, cockery को उठाने से my mother shook her head pittingly, तो मेरी मम्मी जो थी वो काफी दुख में अपना सीर हिलाती है I would never have dared ask her तो मेरे में तो हिम्मत ही नहीं था उनसे ये बोलने का कि वो मेरे सब समान को ले जाए क्यों ले जाए क्योंकि अभी यूद चल रहा है अगर ये लोग ऐसे ही छोड़के चलेंगे तो समान तो बरबाद हो जाएगा लेकिन अगर किसी को swap के जाएंगे और बाद में कभी लोटके आएंगे जैसे कि अभी narrator आयो ही अपना समान को लेने के लिए तो वही उनका ममी भी सोची थी कि कभी ने कभी समान लेके जाएंगे बाद ने होगा समान तो वही बोल रहे है कि I would never have dared ask her मुझे तो हिम्मत ही नहीं था कि कभी हम उनसे ये बाद बोल पाएं कि आप मेरा समान आप रख लीजिए She suggested it to me herself उन्होंने खूद मुझे ये बाद बता था कि आपका सब समान हम रख लेते उन्होंने किसने? Mrs. Darling ने She even insisted यहाँ था कि यही पर छोड़के चलेंगे तो ये सब समान बरबाद हो जाएगा ऐसा मेरी ममी बोलती है नाइटर की ममी उनका नाम क्या है? Mrs. S Have you agreed with her that she should keep everything I asked? तो नाइटर पूछती है कि आपने क्या माल लिया कि ये सब समान वो खुद रख लेंगी अब उनका हो जाएगा ये सब समान As if that's necessary, my mother cried तो मेरी ममी तो चीला के बोलती है कि क्या ये ज़रूरी है पूछना उनसे ये सब समान वो रख लेंगी It would simply be an insult to talk like that ये काफी insulting होगा कि मैं उसे ये बाग पूछू कि क्या ये सब समान आप रख लीजिएगा मतलब ये तो obvious है कि ज़रूर वो समान लोटा देगी बाद में जाके And think about the risk She is running और ये मल भूलो कि वो कितना risk ले रही है हमारे कारण Each time she goes out of the door with a full suitcase or bag हर बार जब वो घर से बाहर जाती है तो एक पूरा भरती suitcase ये फिर bag लेके बाहर जाती है और कितना risk ही होता है उसके लिए ये सब ऐसा मम्मी बोलती है narrator को My mother seemed to notice that I was not entirely convinced तो मेरी मम्मी मेरे चेहरे को देखती है और मेरे चेहरे को देखकर उन्हें पता चलता है कि मैं पूरी तरह संतुष नहीं हुई उनके जबाब से She looked at me reprovingly तो उसके कारण से वो मुझे काभी गुसे से देखती है and after that we spoke no more about it और उसके बाद से हमने इसके बारे में कुछ भी बात नहीं किया Meanwhile I had arrived at the station without having paid much attention to things on the way और ऐसा लेखी का सोच्टे सोच्टे कहा तक पहुँच गई है आपको पता है वो station की तरफ जा रही थी station पहुच गई और रास्ते में उन्हें कुछ भी दिखा तो उस पर ज़्यादा attention वो नहीं पे की थी ध्यान नहीं दी रास्ते पर क्या चीज दिखा उन्हें I was walking in familiar places again for the first time since the war तो यूद के बाद पहली बार वो अपने जाने पैचाने जगों से होखे गुजर रही थी but I did not want to go further than was necessary लेगिन मुझे जितना काम था मतलब जहां तक station तक ही काम था मुझे तक वो लेख गई उसके आगे और कहीं नहीं गई I did not want to upset myself with the sight of streets and houses full of memories from a precious time मैं अपने आपको upset दुखी नहीं करना चाहती थी उन सब रास्तों और उन सब घरों को देखकर जिनसे मेरी काफी ज़्यादा यादे जूरी हुई है और काफी precious time मैंने वहाँ पर बिदाया है इन दे ट्रेन और लेखिका चाहिए अब ट्रेन में बैट जाती है इन दे ट्रेन बैक I saw Mrs. Darling in front of me again तो लेखिका के सामने फिर से Mrs. Darling दिखाई परती है मतलब फिर से वो उनके बारे में सोचती है उनके दिमाग में Mrs. Darling फिर से उनका चेहरा आता है ट्रेन में बैट के अब सोच रही है कि as I had first time I met her तो जैसा मैंने पहली बार मिला था वैसा ही चेहरा फिर से उनके दिमाग में आता है एक बार वो सुबे का दीन होता है लिखिका सोच रही है ये कि सुबे का time होता है after that day my mother had told me about her जिस दिन लिखे का कि मम्मी ने उन्हें बताया था Mrs. Darling के बार में उसके बाद वाला दीन में का सुबे का time है ये I had got up late, मैं काफी late उठी थी and coming downstairs अर जब मैं सिरी से उतर रही थी I saw my mother about to see someone out मैंने देखा कि मेरी मम्मी किसी को बाहर छोडने जा रही है a woman with a broad back एक औरत थी जिनका कमर जो था, पीठ जो था, वो काफी चौरा था मतलब वो कौन थी? Mrs. Darling की थी जिसका broad back था there is my daughter, said my mother see back on to me तो मेरी मम्मी Mrs. S वो क्या करती है, मेरी तरफ इसारा करके बताती है कि वो देखो, वो रही मेरी बेटी the woman nodded and picked up the suitcase the woman बलती है, हाँ, ठीक है, सीरी लाती है वो and picked up the suitcase under the coat rack और coat rack से वो अपना suitcase उठा लीती है coat rack क्या होता है? एक stand होता है जिसमें hooks लगा होता है does she live far away, I asked तो narrator पुछती है कि क्या ये काफी दूर रहती है क्या seeing the difficulties she had going out of the house with the heavy case लिखी का देखती है कि वो काफी भारी-भारी case suitcase उठा के जा रही है तो पुछती है कि क्या वो बहुत दूर रहती है क्या in Marconi street said my mother, number 46 remember that, तो ये रहा अपका complete address इसको आपको काफी याद रखना है काफी important है ये तो address क्या है number 46, number house है वो और Marconi street में उनका घर है तो लेखी क्या कि मा उनको बताती है, बोलती है कि याद रखना I had remembered it तो narrator ने इसको याद भी रखा हुआ है but I had waited a long time to go there लेकिन नेटर को बहुत दिन तक इंटिजार करना पड़ा वापस यहाँ पर लॉट के आने के लिए यहाँ पर कहाँ पर यह लोग अभी कहाँ पर है Holland में वापस लॉट के आई हुई है initially after the liberation तो आजादी के बाद मतब यूद समाप्थ होने का बाद I was absolutely not interested in all that store stuff मुझे एकदमी दिलचस्पी नहीं था उन सब समानों में जो मेरी मम्मी की थी and naturally I was also rather afraid of it और सभाईब बात है कि मैं काफी डर भी रही थी इन सब समानों से afraid of being confronted with things डर किस बात का था मुझे डर लग रहा था कि confronted with things that that had belonged to a connection that no longer existed क्योंकि यह सब समान उस वेक्टी से बिलोंग कर रहा था उस relation को बता रहा था जो relation अभी जो connection अभी existing नहीं करता है मतलब हो सकता है उनकी मा मर गई हो और उसी कवज़े से सोचती है कि वो दुख में नहीं जाना जाती है फिर से और यह सब समान वेट कर रही है इंतिजार कर रही है वो भी वेट में फालतु इंतिजार कर रही है कि वो लोग फिर से they were put back in the place again फिर से अपने वापस उसी पुराने जगा पर रखे जाए वो सब समान इंतिजार कर रही है which had endured all those years और यह सब समान यह सब समान यह इतने साल को बड़ास कर लिये है because they were things कि यह लोग समान है मतलब इंसान तो उनकी जो मम्मी है वो तो जिन्दा नहीं रही लेकिन यह समान जो है वो इंतिजार कर लिया लेकिन मारी मम्मी इंतिजार नहीं कर पाई but gradually everything became more normal again लेकिन फिट धिरे-धिरे यूद के बाद सब्सित नॉर्मल हो गिया bread was getting to be a lighter color bread जो था वो lighter color का हो रहा था इसका मतलब जो पहले जो bread होता था वो coarse मतलब काफी rough होता था brown color का होता था वो अब धिरे-धिरे अच्छा quality का जोगी होता है मतलब वही बुला गया कि bread was getting to be a lighter color light color का white color का जो bread होता है वो काफी अच्छा quality का होता है soft होता है और जो brown color का होता है वो थोड़ा rough होता है coarse होता है bread अच्छा मिलने लगा there was a bed you could sleep in unthreatened और एक ऐसा बिस्तर था जहांपर बिना डड़के सो सकते थे a room with a view you are more used to glancing at each day और एक ऐसा रूम भी था जहांपर काफी अच्छा संदरिय देहने को मिलता था view देहने को मिलता था and one day I noticed और एक दिन क्या हुआ कि मुझे पता चला कि I was curious about all the positions that must still be at that address एक दिन क्या होता है कि narrator को याद आता है कि उनको curiosity होता है बेचे निसी होता है कि वो सब समान क्यों आप एड्रेस में पढ़ा होगा तो क्यों आम लेके आ जाए I wanted to see them touch and remember उनका मन क्या कि उन समान को एक बाट देखे छुए और उनको याद करे तो उसी लिए वो narrator क्या कि यहां पर आ गई है समान को लेने के लिए एड्रेस क्या है नंबर 46 माटकोनी स्ट्रीट हॉलेंड में है After my first visit in vain to Mrs. Darling's house I decided to try a second time तो लेखी narrator का तो first visit था वो तो fail हो गया था कुछ फायदा नहीं हुआ तो narrator अभी train में बैट भी और सुछती कि चलो एक बाद फिर से try करके आते हैं तो वापस train से उतरती है और घर पे जाती है उनका Now a girl of about 15 opened the door अब अपकी वाड़ क्या होता है कि एक लड़की जो की 15 साल की होती है वो दरवाजा खोलती है I ask her if our mother wasn't home मैं उनसे पूछती हूँ कि क्या आपकी ममी घर पे है No she said my mother is doing an Iran एक नहीं मेरी ममी थोड़ा बाहर गई है Iran मतलब short trip कहीं काम से थोड़ी बाहर गई है वो बोलती है वो जो लड़की है 15 साल की वो Mrs. Darling की बेटी है No matter I said I will wait for her तो narrator बोलते कि कोई बात नहीं मैं थोड़ी दर इंतिजार कर लेती हूँ I followed the girl along the past तो narrator वो लड़की यह पीछे पीछे जाती है और रास्ते से गुजरके An old-fashioned iron hanukka candle holder hung next to a mirror तो वो देखती है कि यह काफी पुराने जवाने का Iron candle holder था Hanukka candle holder वो टंगा हुआ था Thick mirror के side में We never used it because it was much more cumbersome than a single candlestick तो वो जो candle holder था वो narrator का थासली में और नैटर बद बता रही है हमें कि उन्होंने उनकी family जो थी उन्होंने इस candle holder को कभी यूज नहीं किया क्योंकि वो काफी कमबर्जम था है Handle करने में काफी मुश्किल आता था उसको than a single candle stick Compared to candle stick Candle stick काफी आराम था यूज करने में तो उसलिए लोग candle stick यूज करते थे बजाय हनुक का candle holder के Once you sit down ask the girl तो वो लड़की पूछी है जो पंदर साल की है वो बोलती है कि आप बैठिंगी नहीं She held open the door of the living room वो living room का तरवाजा खोलती और बलनी कि आई आप अंदर बैठिये I went inside pastor मैं उसके पीछे पीछे अंदर चली गई I stopped horrified तो लेखी का जब living room के अंदर जाती है तो उन्हें काफी वो रुख जाती है और काफी डर सी जाती है उनको डर लगता है I was in a room I knew and did not know I found myself in the midst of things I did want to see again but which oppressed me in the strange atmosphere तो वही बढ़ता है जाता है कि मैं अपने आपको उन सब समानों के बीच में पाई जिसे मैं देखना चाहती थी लेकिन उनका जो strange atmosphere था आसपास का जो atmosphere था वो मुझे काफी बैचेन कर रहा था दुख दे रहा था और because of the tasteless way everything was arranged या फिर हो सकता है मैं डड़ गई इसलिए भी क्योंकि काफी बेकार तरीके से वो लोग सजा के रखे थे रूस रूम को तो लेकिया बोले मुझे पता नहीं क्या reason था कि मुझे क्यों ड़ लग रहा था लेकिन मुझे हिमत में हुआ कि मैं रूम के चाड़ तरब देखूं क्योंकि उनकी सब पुराने यादे फिर से ताजा हो जाती तो फिर लेकिया क्या करती है उनका जो फिर लेकिया क्या करती है वो टेवल क्लोज जो था उसका साइड साइड में जो पैटर्न बना हुआ है वो पैटर्न को फॉलो करती है उस पर अपना उंगली चलाए जा रही है somewhere on the age there must be a burn mark that had never been repaired तो नाइटर को पुड़ना याद याद है और वो बोलती है कि कही न कहीं इस design में इनारे पर कहीं न कहीं एक जलने का mark होगा जो से repair नहीं किया गया होगा तो लिखे के वो अभी भी साड़ा बात याद है my mother will be back soon said the girl लड़की मुलते कि मेरी मा तुरंत आ जाएगी I have already made tea for her मैंने उनके लिए चाय बनाया है will you have a cup क्या भी एक cup पीएंगी thank you नाइटर मुलते है कि thank you I looked up the girl puts the girl put cups ready on the tea table तो नाइटर जो है वो उपर देखती है और देखती है कि वो जो लड़की है वो cups जो है वो सजा रही है tea table पर she had a broad bag तो उसका भी कमर और पीटर जो था वो काफी चोरा था just like और मतर उसकी ममी की तरह और ममी का नाम क्या है Mrs. Darling she poured tea from a white pot एक white pot से वो चाय ढाल रही है all it had was a gold border on the lid तो उस white pot के जो धकन जो था लीड जो था उस पे gold border लगा हुआ था I remember लेकिए को यादर आता है वो बात she opened a box and took some spoons out तो और लड़की जो है वो क्या करती एक box खोलती है और कुछ वहाँ से चमच निकालती है That's a nice box I heard my own voice तो यह narrator जो है वो खुदी बोलती है कि वो काफी अच्छा box है जिस box में क्या रखा हुआ था? Spoons रखा हुआ था I heard my own voice उन्हें अपना बात खुदी सुनाई परता है मतलब उनको लगता है कि कोई और उनका आवाज उन्ही को सुनाई दिया It was a strange voice, वो काफी अजीब सा आवाज था उस रूम में As though each sound was different in this room ऐसा लग रहा था कि इस रूम में हर एक आवाज अलग है दूसरे एक आवाज लग रहा था मतलब लेखी करा तो खुदी बुली है कि that's a nice box उनको लग रहा था कि कहीं और सा आया वो आवाज Oh you know about them, she had turned around and brought me my tea तो बोलती है कि अच्छा तो तुम इसके बारे में चानती हो तुम्हें ये box बारे में पता है वो पीछे घुरती है और मेरे लिए चाय लेके आती है She laughed और वो काभी हस्ती भी है My mother says it's antique वो बोलती है कि उनकी मम्मी जो है मतलब Mrs. Darling जो है वोलों का कहना है कि ये काफी antique है, unique है We have got lots more बोलती हमारे पास ये सब बहुत सरा चीज है इस box के जैसा She pointed round the room और वो रूम के चारो तरफ उंगली दिखा के बताती है कि देखो वो देखो ये सब ये सब She for yourself बोलती है कि आप खुदी देखो I had no need to follow her hand I knew each thing, मुझे तो हर एक चीज पता था कि किस में क्या खास बात है I just looked at the still life over the tea table तो नाइटर का नजर सीव किस पर था उस tea table पर जो समान वहान पड़ा हुआ था उसी पर नजर था As a child I had always fancied the apple on the pewter plate तो जब लेखी का एक बच्ची थी तब वो उनको हमेशा प्यूटर प्लेट पर apple जो सजा हुआ मिलता था उनको काफी पसंद था उनको वेसे सजा हुआ apple We use it for everything she said तो वो लड़की अभी भी बता रही है कि हम लोग हर चीज के लिए इस्तमाल करते है Once we even ate of the platters hanging there on the wall बोल रहे है कि वाल में एक प्लेट संगा हुआ है कुछ तो वो बलती है कि एक बार तो हमने उस प्लेट में खाना भी खाया था I wanted to so much मैं उसमें बहुँचीज करना चाहती थी But it wasn't anything special लेकिन उसमें कुछ खास उतना बास लिखला नहीग I had found a burn mark on the table cloth तो नर्रेटर जो उंगली सहला रही थी उस table cloth के चारो तरफ से और बोली थी कि कहीं नहीं कहीं जलने का निशान होगा तो उन्हें वो जलने का निशान मिल जाता है The girl looked questioningly at me तो लड़की देखती है कुछ question करने का भाव से उसको देखती है नर्रेटर को Yes, I said तो नर्रेटर अब बोलते है You get so used to touching all those lovely things in the house You hardly look at them anymore हाँ, जब आप अपने घर में राते हो तो आपको इतना used to हो जाते हो आप उस समान से इतना आदत लग जाता है आपका कि आप You hardly look to look at them anymore कि आप उन पर देखना ही बन कर देते हो जब नर्रमन जो घर का समान होता है उसके हम लोग इतना used to हो जाते है कि उस पर ठिक्चे देखते भी नहीं है You only notice when something is missing आप उस पर ध्यान तम देते हो जब वो समान आपके पास ना रहे तो Because it has to be repaired क्योंकि वो समान कहां गया होता है repair होने के लिए गया होता है और because you have lent it या फिर आपने किसी को दिया हुआ होता है For example, example के लिए तो नेटर आपना खुत्रा example दे रही है मतलब नेटर को बता है कि वो क्या बोल रही है लेकर लड़की तो नहीं समझ पाई होगी कि वो क्या बोल रही है कि नेटर बोल रही है कि उनकी मम्मी ने उस समान इनको दिया था और तब उस समान को असली मिस कर रही है वो वही बता रही है यहाँ पर Again I heard the unnatural sound of my voice तो लिखी का वो फिर से अपना यावाज फिर से सुनाई परता है And I went on और लिखी का फिर से बोलना चालू करती है I remember my mother once asked me if I would help her polish the silver मुझे याद है कि मेरी मम्मी ने एक बार मुझे बोला था कि मैं उनकी मदद करू Silver को polish करने में It was very long time ago, काफी दिन पहले था वो And I was probably bored that day Or perhaps I had to stay at home And I was probably bored that day And I was probably bored that day Because I was ill because I was ill As she had never asked me before So My mother never told me to polish the silver के लिए के लिए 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 आज बोला था I asked her which silver cement So I asked my mother to polish which silver cement आपको पता है silver का मतलब होता है चान्दी And she replied surprised And my mother replied That it was the spoons Forks and knives And that was the strange thing And I didn't know the cutlery we ate of every day was silver I didn't know the cutlery we ate of every day was silver I didn't know the cutlery we ate of every day was silver जिसे वो रोज खाते थे वो silver का था नैटर को यह बात तक पता नहीं था तो वो यह incidents शेर करती है उस 15 years old girl के साथ The girl laughed again तो वो लड़की फिर से हस पढ़ती है I bet you don't know it is either I looked intently at her तो लेखी का यह बार बोलती है कि मैं sure बोल सकती हूँ कि तुमें भी यह बात पता नहीं होगा कि तुम जिसमें खाना खाती हो वो सब समान क्या चीज़ का होगा शिलवड का होगा यह बात तुमें भी पता नहीं होगा What we eat with तुमें खाना खाते है वो चांदी का है Well, do you know, तुमें पता है क्या She hesitated, वो हिच की चाये मतलब उसको पता नहीं था कि वो उसका spoon और fork सब चांदी का है She walked to the sideboard and wanted to open a drawer तो वो sideboard की तरफ जाती है और drawer खुलने अकोशिस करती है और बोलती है कि I will look, it is here in वो को मुझे देखने दो, यह सब चांदी का है कि नहीं I jumped up, I was forgetting the time तो नाइटर तुमें तुरंत ऊट जाती है और बोलती है कि मैं समय भूल रही हूँ I must catch my train, मुझे train भी पकरना है She had her hand on the drawer तो उस लड़की का हाथ drawer बहुत चुका है और drawer खोलने भाली है Don't you want to wait for my mother? वो बलते कि क्या तुम परी मम्मी के लिए इंतजार नहीं करोगी No, I must go, I walk to the door तो नाइटर बोलती है कि नहीं मुझे जाना ही होगा तो इतना बोलती है नाइटर दर्वाजे का पास पहुच जाती है The girl pulled the drawer open लड़की का कट्या drawer को खोल देती है I find my own way और नाइटर निकल जाती है रूम से बाहर I walk down the passage नाइटर वक कर रही है पैसेज की तरह उस गलियारी से वक किये जा रही है I heard the jingling of spoons and fox देखती है कि I looked at up at the nameplate फिरसे वो nameplate पे देखती है और उसमें लिखा होता है Marconi street it said Marconi street लिखा हुआ है उस nameplate पे I had been at number 46 उसमें 46 लिखा हुआ है the address was correct और यह address 100% correct था but now I didn't want to remember it anymore लेकिन अब उस address को मुझे याद नहीं रखना है I wouldn't go back there मुझे हमें आपर वापस नहीं जाओंगी because the objects that are linked to your memory with the familiar life of former times क्यों वापस नहीं जाओंगी क्योंकि वो जो objects से जो आपकी यादों के साथ जुरी हुई है और वो यादे कपकी है आपके पहले के वक्त ही है instantly lose their value तो वो सब जो objects से वो सब अपना value lose कर देते है see them again in strange surroundings वो सब समान जिससे क्या है यादे जुरी हुई है वो सब तो वो सब समान का क्या होता है value lose हो जाता है कब जब आप उसको किसी एक अजीब surrounding में बैठके या फिर कोई और आपको उसको उसमें कुछ सब करें तो उस समान का value चला जाता है करता है and what should I have done with them in the small rented room और मैं उसमान लेके भी क्या करती क्योंकि मैं एक छोटे से भारी की रूम में रह रही थी rented room था where the shirts of blackout paper still hung along the windows और उस room में रूम के खिरकी पर blackout paper के छोटे-छोटे टुकरे अभी भी टंगे हुए थे blackout paper second world war के time में use होता था उसमें क्या करते थे कि black paper खिरकी पर टंग देते थे क्योंकि अंदर जब lights जालेगा तो बाहर के लोगों को पता नहीं चलेगा कि अंदर में कोई लोग है तो इससे enemy से बचने के लिए ऐसा करते थे वो लोग तो वो blackout paper अभी भी टंगे हुए थे खिरकी पे उनके rented room में and no more than a handful of cutlery fitted in the narrow travel drawer और उनके जो टेवल का drawer था उसमें एक मुटी भर cutlery वह जो चमच छूडी फॉर्ट की यह सब रखा हुआ था इससे ज़ला कुछ नहीं था तो वह ऐसे room में इन समसवान को लेके जाके भी क्या करेंगी वो I resolve to forget the address उन्होंने ठान लिया कि decide कि यह address अब भूल जाना है Of all the things I had to forget मुझे हर चीज भूल जाना है That would be the easier वह सबसे आसान तरीका होगा इन सब चीज़े मुक्ती पाने का